कि नमाश्कार मित्रूम मैं वास्तुर्यम्योतिश स्राका आशिष्कमा महातन आपका अपने यूट्यूब चैनल उपाय जोतिश में स्वगर करता हूँ कि बढूतिक इस चैनल पर आपको लगातार वास्तु सम्धित अंक जोतिश समंदित जोतिस समंदित और आपके समस्यों के समधान है तू उपाएं मिलते रहेंगे यह उपाएं अत्यान सदर होंगे परभावशारी होंगे इनको करने से आपको लाग मिलेगा मित्रों आज हम लोग बात करेंगे मंगल दोश्टी आपने मंगल में तो अवश्य सुना होगा जिसकी कुंडली में मंगल दोश्ट हो जाता है उसके विवाएं विलम होने लगता है डावपत्त जीवन में करतायोध्पन हो जाती है तो हम जानेगे कि मंगर दोष को कैसे कम किया जाए कैसे समाथ किया जाए उतका कैसे निवाण किया जाए अत्नित आसान उस्पायों द्वारब प्रहाच अली उस्पायों द्वारब मंगल नौग्रव में ग्रवों का सिनापती कहलाता है बड़ा उग्डग रहे हैं और जब लाब देने पर आता है तो बहुत लाब देता है लेकिन यहां पर हम लाब की बात नहीं कर रहे हैं यहां दोश की बात कर रहे हैं सबसे अच्छी बात कि श्युदात्री आ रही है, श्युदात्री को मंगलवार भी है, तो इस श्युदात्री का उपयोग करते हुए, उस दिन मंगलवार को मंगल दोश की शान्ती हेतु उपाय करेंगे हम लोग, बहुत आसान उपाय, कुछ नहीं कलना मेत्रों, छोटा सुपाय है, आपको तामबेगे तीन तुकड़े लेने हैं, तीनों तुकड़ों का साइग एक होगा, तीनों तुकड़ों का वेट एक होगा, और तुकड़े तीनों ट्रेंगुलर शेप में होगे, तिकोने होगे, तिर्भुजा का, तो किसी भी जब धादुएं बेशते हैं, उन दुकानों जाके आप तीन तुकड़े तिकोने कटवा लिजेगा, सेम बजन के, सेम साइज के, और उनकों लेके आ जाईए, आप मंग मंगल वाला के दिन, उन टुकड़ों को हाथ में रखकर मही मन, सोचिए कि मैं ये काल अपने मंगल दोस्त के निराकण हेतु कर रहा हूं, एक टुकड़ा उसमें से लेके आप किसी नदी नहर के के नहरे चले जाए, बैते हुए जल, नदी नहर का मतब साफ बैसता हुआ ज जहां पे हो, वहाँ चले जाए, और एक टुकड़ा उसमें नदी में, उस नहर में डाल दे, प्रवाहित कर दे, दुटी टुकड़े को आपको मंदिर में दे देना है, मंदिर कोई नहीं लेता है अगर आपसे, तो मंदिर में रख देना है, भगवान के शी चरणों में खर में लाके, किसी लाल कप्ड़े में बात कर अपने सामान के साथ रख लें, इसको आजीवन रखे रहेंगे अपने पास, ऐसा करिए, इससे आपके मंगल दोशों में काफी कमी आईगी, मंगल इस थ्वाश्चान्त होगा, विवा की बादा समभत होगी, दूसरा उपाय बताऊंगा मित्यों, मंगल बाद के दिन, गुड की बनी हुई देवणियां, गुड की बनी हुई देवणियों को आप बहते हुए जल में साथ मंगल लगाता त्रवाहित करें, इससे भी मंगल शान्त होगा, मंगल की दुष्प्रभाव कम होगे, ये दोनों उपाय एक साथ मत करिएगा, एक मंगल को पहले, आप तावे के टुपड़े वड़ा उपाय कर दे, फिर अगले मंगल साथ मंगल लगाता रेवडी वड़ा उपाय कर दे, लाभ होगा आपको, पूरिशन टाप पर विश्वास साथ करिए, बहुत अच्छा होपाय है, अत्यमतला भानवित होंगे आप, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा, इसके बार मैं कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करिए, और अच्छा लगा है तो इसको लाइक करिए और शेयर करिए, घन्यवाद,